टीम इंडिया से होगी धोनी की छुट्टी, ये खिलाड़ी लेगा माही की जगह। टीम इंडिया ने रविवार को वेस्ट इंडीज पर दूसरे वनडे में जीत हासिल करते हुए सीरीज में एक ऋण शून्य की बढ़त बना ली है। पांच वनडे और एक टी बीस की सीरीज खेलने विंडीज गई टीम इंडिया को बारिश से खासी परेशानी हो रही है। कोहली एंड कंपनी ने इस बार क्लीन स्वीप का इरादा जताया था, लेकिन पहला ही मैच धुल गया। टीम इंडिया की ओर से दोनों वनडे में टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों ने खासे रन बनाए हैं। ऐसे में कप्तान virat kohli दो हज़ार उन्नीस के वर्ल्ड कप की तैयारी को देखते हुए अब तीसरे मैच में नए खिलाड़ियों को आजमाने का संकेत दे रहे हैं। ऐसे टीम में एम एस धोनी के उत्तराधिकारी माने जा रहे विकेटकीपर बल्लेबाज को भी जगह मिल सकती है। सीरीज का तीसरा मैच तीस जून को खेला जाएगा। कप्तान virat kohli पांच मैचों की वनडे सीरीज के तीसरे मैच में प्रयोग करना चाहते हैं। उनका मानना है कि इससे उन्हें दो हज़ार उन्नीस वर्ल्ड कप के लिए टीम तैयार करने में मदद मिलेगी। साथ ही नए खिलाड़ियों को आजमाने का इससे बेहतर अवसर नहीं हो सकता। इसीलिए चयनकर्ताओं ने कई युवाओं को मौका दिया है। इनमें से एक कुलदीप यादव ने अपने करियर के दूसरे वनडे में ही छाप छोड़ दी है और विराट ने उनकी प्रशंसा भी की है। उनका संकेत समझें तो वह तीसरे वनडे में एक अन्य युवा बल्लेबाज Rishabh pant को मौका दे सकते हैं। गौरतलब है कि पंत विकेटकीपर भी हैं और उनका अंदाज आक्रामक है। माना जा रहा है कि धोनी के रिटायरमेंट के बाद वह टीम में बिल्कुल फिट बैठेंगे। कुछ दिनों पहले ही Rishabh pant विंडीज में धोनी से टिप्स लेते देखे गए थे। उन्होंने कुछ समय पहले कहा भी था कि मौका मिलने पर वह धोनी से कीपिंग के साथ साथ तनाव के समय बल्लेबाजी करने के गुर भी सीखना चाहेंगे। उन्हें यह मौका विंडीज की धरती मिल ही गया। कप्तान virat kohli ने कहा, हम बैठकर टीम में संभावित बदलाव के बारे में फैसला करेंगे। हम एंटीगा जाकर एक बार फिर टीम बनाएंगे और इसमें कुछ नए खिलाड़ियों को मौका मिल सकता है। विराट ने टीम में तीसरे ओपनर के विकल्प पर भी बात की और इसके लिए रहाणे को बिल्कुल उपयुक्त बताया। गौरतलब है कि रहाणे ने दूसरे वनडे मैच में शतकीय पारी खेली है, जबकि पहले वनडे में फिफ्टी बनाई थी। कोहली ने कहा, रहाणे के पास शीर्ष स्तर पर बल्लेबाजी करने की क्षमता है, लेकिन जब रोहित शर्मा और शिखर धवन टीम के लिए वनडे क्रिकेट में शानदार प्रदर्शन करते हैं तो यह हमारे लिए और भी शानदार बात हो जाती है। ऐसे में रहाणे हमारे लिए तीसरे सलामी बल्लेबाज के तौर पर एक विकल्प के रूप में हमेशा मौजूद रहे।